नमस्कार, आप देख रहे हैं GVNN News Siliguri और आपके साथ मैं सुप्रिया। हाईकोर्ट ने ग्रुप डी के 542 कर्मियों का वेतन रोकने का दिया आदेश। अभी की सबसे बड़ी breaking news, big breaking news आप सभी के समक्ष। उच्च न्यायालय ने एसएससी के फर्जी भर्ती मामले की सीबीआई जांच के बाद 542 का वेतन, 542 कर्मचारी का वेतन रोकने का आदेश दिया है। ग्रुप डी भर्ती में अनियमितताओं के कारण स्कूल सेवा आयोग अधिक दबाव में है। इसके साथ ही हाईकोर्ट ने निर्देश दिया है कि 4 मई 2019 के बाद जिन्हें नियुक्त किया गया है, यानी कि एसएससी कर्मचारियों को नियुक्त किया गया है, उनकी वेतन रोका जाए। न्यायमूर्ति अभिजीत गांगुली की एकल पीठ यानी कि सिंगल बेंच ने कहा है कि मामले की जांच जब तक पूरी नहीं हो जाती तब तक कर्मचारियों का वेतन बंद रहेगा। ये सबसे बड़ी, अभी की सबसे बड़ी BIG BREAKING न्यूज आप सभी के समक्ष सिर्फ और सिर्फ GVNN में। उल्लेखनीय है कि ग्रुप डी नियुक्ति में धांधली की सीबीआई जांच का आदेश गांगुली की सिंगल बेंच ने दिया था, लेकिन एक दिन पहले ही खंडपीठ ने उस आदेश पर 3 सप्ताह की अंतरिम रोक लगाई है। उच्च न्यायालय स्पष्टीकरण चाहता है कि समाप्त भर्ती सूची से नियुक्ति कैसे की गई है। ये सबसे बड़ी प्रश्न है और ये सिर्फ उच्च न्यायालय की नहीं, उच्च न्यायालय की नहीं, बल्कि वे लोग जो दिन रात मेहनत करते हैं या सोच के कि उन्हें उनकी काबिलियत के आधार पर उनको वो नौकरी मिलती है, उनका भी ये प्रश्न है। उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय का प्रश्न तो है ही, लेकिन साथ-साथ में उन सब, उन सब युवकों का भी, उन सब बच्चे का भी प्रश्न है कि आखिर टाइम, समय पा-, समय बंद होने पर, जो नियुक्ति का जो समय है वो बंद होने पर भी आखिर नियुक्त कैसे किया जा सकता है। क्योंकि जो बच्चे तो दिन रात मेहनत करके इतने बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन में भर्ती लेते हैं, इतने लाखों लाखों रुपए खर्च करके भर्ती लेते हैं ताकि उन्हें ऐसे जो सरकारी नौकरी है उन पर काम मिल सके, सरकारी नौकरी मिल सके। और वो बच्चों का क्या जिन्होंने सिर्फ इंस्टीट्यूशन में, इंस्टीट्यूशन में ही नहीं, इंस्टीट्यूशन में भर्ती होने का भी उनके पास पैसा नहीं है, वो घर में दिन रात मेहनत करते हैं, उन पर फिर क्या बीती होगी ये समाचार सुन के, उनका भविष्य का क्या? जो ये सोचते हैं कि एग्जाम देने पर, परीक्षा देने पर जो काबिलियत के आधार पर उन्हें नियुक्त किया जाता है। ये जो समाचार है कि फर्जी भर्ती हुई है, उससे सिर्फ बच्चों ही नहीं बल्कि हम सब पर भी एक बहुत बड़ा असर पड़ा है, क्योंकि ये बहुत ही निंदनीय घटना है और उसके ऊपर से हाई कोर्ट ने सीबीआई जांच लगा दी है। और अभी तो जितने भी जो फर्जी नियुक्त किए गए हैं उनका वेतन रोक दिया गया है। और आपको पता होगा कि फर्जी नियुक्त 542, 542 ये कम अंक नहीं है, कम लोग नहीं है, 542 बहुत लोग होते हैं जिनका वेतन रोक दिया गया है। आप सोचिए, ये अभी की सबसे बड़ी BIGBREAKING NEWS है जहां पे सीबीआई जांच लगा दी है हाईकोर्ट ने। अभी भी ये इस विषय को लेकर अभी भी बहुत सारे जांच पड़ताल हो रहे हैं, अभी भी ऐसे बहुत सारे केसेस आने सामने हैं। अभी के लिए ही इतना ही। ऐसे ही अपडेट के साथ बने रहिए और देखते रहिए GVNN News Siliguri. धन्यवाद।